शिमला के समेज गांव में बादल फटने से भारी तबाही हुई है। Leader of opposition former chief minister Jai Ram Thakur पहुंचे हैं गांव में। जयराम जी, आज चौथा दिन है, अभी कोई रिकवरी नहीं हुई है किसी बॉडी की, पर सवाल उठ रहे हैं हिमाचल में विकास के मॉडल पर। आप जब मुख्यमंत्री थे तब भी इसके ऊपर चर्चा होती थी, आज भी चर्चा हो रही है, तो क्या होना चाहिए ये विकास का मॉडल ताकि ये जो घटनाएं हो रही हैं ये ना हो?
देखिए, मुझे लगता है कि डेवलपमेंट के मॉडल का विषय अलग है। मुझे लगता है कि आज की तारीख में हमको ऐसी घटनाओं के साथ उसको जोड़ना चाहिए, वो भी उचित नहीं है, क्योंकि यहाँ इस गांव में आज से पहले कभी बारिश हुई, मतलब इस तरह की त्रासदी हुई ही नहीं। और इस गांव में चार-चार मंजिले भवन बने हुए थे, लोग आराम से रह रहे थे, और ऐसे हालात बन गए हैं हिमाचल प्रदेश में कि मालूम नहीं पड़ रहा है कहाँ घटना घटित हो रही है। ये है सबसे बड़ी चिंता का विषय है। लेकिन कुल मिलाकर के अब वक्त आ गया कि अब सरकार को कुछ ठोस कदम उठाने चाहिए। जो ऐसी जगह जो असुरक्षित है उनको ईयरमार्क करना चाहिए, पहचानना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए। उसके बाद वहाँ के लोगों को वैकल्पिक व्यवस्था करनी चाहिए कहीं सुरक्षित स्थान पर आवास बनाने के लिए। और दूसरा विषय यह है कि जहाँ नए मकान, नई डेवलपमेंट के विकास कार्य हो रहे हैं, तो उसमें इस बात को सुनिश्चित किया जाए कि वो जो हमारे जो नदी से, नाले से कितना दूर है, क्या वो लैंड वहाँ पर सुरक्षित है आवास बनाने के लिए। इन सारी चीज़ों को लेकर के मुझे लगता है कि एक ऑडिट पूरा होना चाहिए और तब जाकर के जो है मकान बनाने के लिए जो है वो चीज़ों को लेकर के गांव बसाने के लिए चीज़ें करनी चाहिए। ये बहुत आवश्यक है आज की तारीख में। और लेकिन इस चिंता का विषय है, ऐसी घटनाएं घटित हो रही हैं जिसके कारण बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी चले गई, पचपन लोग मिसिंग है, अब की बरसात अभी शुरुआत हुई है, तो ये सबसे बड़ा चिंता का विषय है।
हर बार मानसून में ऐसा नुकसान होता है, ऐसी बातें फिर दोबारा होती हैं कि ये सारा देखा जाना चाहिए। आपको नहीं लगता इसके लिए बड़ी पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है, चाहे वो BJP है चाहे Congress है, पॉलिटिकल विल की ज़रूरत?
देखो, राजनीति से तो इस सारी चीज़ को जोड़ना ही नहीं चाहिए। राजनीति से ऊपर जहां आदमी की ज़िंदगी का विषय है तो राजनीति एक जगह है, यहाँ सीधी सी बात है, ऊपर उठ करके काम करना चाहिए सारी बातों से। जिंदगी सुरक्षित हो, भविष्य सुरक्षित हो, डेवलपमेंट हो, विकास हो, लेकिन ऐसी जगह हो जिससे किसी का जीवन का संकट, जीवन के लिए संकट ना हो, ना अपनी जिंदगी के लिए ना दूसरे की जिंदगी के लिए। इस बात को सुनिश्चित करने की आवश्यकता है।
कल विक्रमादित्य जी आए थे यहाँ, उन्होंने अपील की केंद्र सरकार से कि हिमाचल की मदद की जाए इस संकट की घड़ी में।
हाँ, निश्चित रूप से मैं इस बात को लेकर के यही कहना चाहता हूँ कि राजनीति से ऊपर उठ करके काम करना चाहिए और मदद करनी चाहिए। लोग मदद भी कर रहे हैं, संस्थाएं मदद भी कर रही हैं। मैं इस बात को कह रहा हूँ कि बड़ी संख्या में मदद कर रहे हैं लोग।
सर, एक सोशल मीडिया बड़ा उसमें हैपनिंग प्लेस है, वहाँ बड़ी चर्चा है कि मंडी की सांसद कंगना रनौत नहीं पहुंची हैं इस संकट की घड़ी में अपने लोगों से कंधे से कंधा मिलाने के लिए।
लेकिन मुझे लगता है जल्दी आएंगे वो। अभी लोकसभा का सत्र चल रहा था, शायद वो बजा रही होगी, लेकिन सब लोगों ने आग्रह किया है कि वो आए निश्चित।
निश्चित रूप से आएंगे। ठीक है।
तो ये लीडर ऑफ अपोजिशन पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं जो बात कर रहे थे कि विकास के मॉडल पे कि किस तरीके का विकास का मॉडल होना चाहिए, उसके ऊपर जो है चर्चा होनी चाहिए, निश्चित तौर से चर्चा होनी चाहिए। पर फिलहाल जो प्रायोरिटी है वो होनी चाहिए जो लोग प्रभावित हैं उनको जो है मदद पहुंचाने की। फिलहाल जयराम ठाकुर समेज गांव में हैं और प्रभावित लोगों से मिल रहे हैं। कैमरा पर्सन अमित शर्मा के साथ सचिन कुमार, ABP news, समेज गांव, शिमला।
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.